दोस्तों, नोट के बदले वोट देने का मामला तो आपने कई बार सुना होगा कि हम तुम्हें नोट देंगे, तुम हमें वोट दो, तुम हमें जिता दो, तुम हमें जो है नेता बना दो, तुम हमें सदन में भेज दो, इसलिए नोट हम आपको भर भर कर देंगे। लेकिन अब इस मामले पर Supreme Court सख्त होता हुआ नजर आ रहा है। एक बार फिर से Supreme Court ने ये दिखा दिया है कि वो ऐसे मामलों पर किस तरीके से सक्रिय है, कैसे वो इस मामले पर सुनवाई करने को एक बार फिर से तैयार हो गया है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। Supreme Court में एक के बाद एक जो मामला है, जो पेंडिंग पड़ा मामला है, उस पर विचार करने की शुरुआत कर दी गई है। उन नेताओं पर नकेल कसने की शुरुआत कर दी गई है जो नोट और वोट की राजनीति करते हैं। और Supreme Court का सीधा और साफ लफ्जों में क्या संदेश है वो मैं आपको बताऊंगी दोस्तों कि कैसे 1998 का जो मामला है वो एक बार फिर से पुनर्विचार होने के लिए Supreme Court के Cheif Justice की बेंच ने हामी भर दी है। जी हाँ, एनडीटीवी की रिपोर्ट बताती है कि किस तरीके से नोट और वोट वाली जो राजनीति है उस पर Supreme Court की तरफ से बड़ा फैसला लिया गया है। सदन में वोट के बदले नोट के मामले में Supreme Court ने एक बड़ा फैसला ले लिया है। अदालत ने कहा है कि सदन में वोट के लिए जो रिश्वत दिया जाता है, जिसमें शामिल सांसदों-विधायकों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई पर छूट है, उस पर हम फिर से विचार करेंगे। Supreme Court की तरफ से कहा गया है कि इस मामले पर हम फिर से विचार करेंगे। जो पहले छूट था, अब उस छूट पर रोक लगाने की कोशिश की जा सकती है। पांच जजों की संविधान पीठ ने 1998 में पीवी नरसिम्हा राव मामले में अपने फैसले फिर से विचार करने का फैसला कर लिया है। मामले को सात जजों की संविधान पीठ को भेजा गया और वो सात जज कौन है दोस्तों, कौन सी पीठ है, ये सुनकर आप चौंकिएगा नहीं, क्योंकि ये पीठ अक्सर जो है सुर्खियां बटोरती रहती है। आगे बताऊंगी कि ये कौन सी पीठ है, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि Supreme Court ने कहा है कि ये राजनीतिक की नैतिकता पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालने वाला एक महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसको हर हाल में सुनना जरूरी है। कोर्ट ये तय करेगा कि अगर सांसद या विधायक सदन में मतदान के लिए रिश्वत लेते हैं तो क्या तब भी उस पर मुकदमा चलेगा। ये सारे फैसले कोर्ट की तरफ से लिए जा सकते हैं। 1998 में पीवी नरसिम्हा राव का फैसला सांसदों को मुकदमे से छूट देता हुआ था, लेकिन अब इस पर फिर से पुनर्विचार किया जाएगा, इस फैसले को दोबारा से विचार किया जाएगा। और जैसा कि मैंने कहा था कि ये बेंच जो है, ये पूरा मामला किस बेंच के पास गया है, तो ये मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़, CJI जो हैं हमारे डीवाई चंद्रचूड़, उनकी बेंच पर ये मामला सुनवाई के लिए गया है।
CJI के फैसले तो आप सुन ही चुके हैं, उनके बयान भी कई बार सुने हैं, जो अक्सर सुर्खियों का सबब रहा है कि कैसे सुर्खियां बटोरते रहते हैं। उनके एक एक बयान की काफ़ी महत्वपूर्ण जो महत्व महत्वता है जो दोस्तों वो देखने को मिलती है कि कैसे वो संजीदा होकर हर मामले की सुनवाई करते हैं और न्याय के साथ अक्सर खड़े हुए नजर आए हैं। तो ये मामला भी CJI की अगुवाई वाली पांच जजों के बेंच के पास गया है। पीठ ने झारखंड मुक्ति मोर्चा सांसदों के रिश्वत मामले में फैसले की नई सिरे से जांच करने का जो है हामी भर दिया। इसमें 1993 में राव सरकार के खिलाफ विश्वास प्रस्ताव के दौरान सांसदों ने कथित तौर पर किसी को हराने के लिए रिश्वत ली थी। CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि विधायिका के सदस्यों को परिणामों के डर के बिना सदन में या सदन के पटल पर अपने विचार व्यक्त करने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए, किसी का दबाव या लालच नहीं। जबकि अनुच्छेद उन्नीस एक ए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के व्यक्तिगत अधिकार को मान्यता देता है। 105 दो और एक सौ चौरानवे दो का उद्देश्य प्रथम दृष्टया आपराधिक कानून के उल्लंघन के लिए दंडात्मक कार्रवाई शुरू करने से प्रतीक्षा प्रदान करना नहीं लगता है, जो संसद के सदस्य के रूप में अधिकारों और कर्तव्यों के प्रयोग में स्वतंत्र रूप से उत्पन्न हो सकता है। ऐसे मामले में छूट केवल तभी उपलब्ध होगी जब दिया गया भाषण या दिया गया वोट देनदारी को जन्म देने वाली कार्रवाई के लिए कार्रवाई के कारण का एक आवश्यक और अभिन्न अंग है। तो इस पूरे मामले पर जो है सुनवाई करते हुए उन्होंने अपने विचार रखे हैं और अब ये मामला Supreme Court के बड़े बेंच के पास ट्रांसफर हो गया है, जिसकी सुनवाई डीवाई चंद्रचूड़ साहब और उनकी अध्यक्षता वाली बेंच करने वाली है। दोस्तों, आप इस पूरे मामले को किस तरीके से देखते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।